हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, मैं आज आपको बताता हूं कि आप किस प्रकार से चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ की जो यूनिवर्सिटी है और उससे संबंधित किसी भी कॉलेज से आपने पढ़ाई पूरी की है और आप उसकी डिग्री मंगवाना चाहते हैं तो आप किस प्रकार से उसको अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप सबसे पहले अपने फ़ोन में या कंप्यूटर में क्रोम ब्राउज़र में सी सी एस यू की जो साइट है यानी कि चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय की जो साइट है उसको ओपन कर लेंगे। तो दोस्तों, मैंने इसको ओपन कर लिया है। तो ये जो पहले वाली जो साइट है ऊपर सी सी एस यूनिवर्सिटी मेरठ, तो सबसे पहले इसी पर हमको क्लिक करना है। तो जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर एक नया पेज ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों, इस प्रकार का आपको यहाँ पर इंटरफेस दिखाई देगा। तो दोस्तों, ये लिखा हुआ है इस पर चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ। तो दोस्तों, आपको ये जो थ्री डॉट जो लिख दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। तो इस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह के यहाँ पर ऑप्शन आ जाएंगे कि home, about, academic, library, student section. तो दोस्तों, हमको ये जो स्टूडेंट सेक्शन वाला जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही हम इसको इस क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, जिसमें कि एडमिशन, एग्जामिनेशन, एग्जाम शेड्यूल और result, hostel registration, online fees payment, campus fees payment, online provisional migration certificate, O M R की और नीचे है student help desk, apply for degree marksheet. तो दोस्तों, हमको इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, ये जो है अप्लाई फॉर डिग्री या एंड मार्कशीट। तो इस पर क्लिक करने के बाद हमको कुछ इस तरह का यहाँ पर इंटरफेस यहाँ पर दिखाई देगा, जहाँ पर लिखा हुआ है student registration for marksheet, admin login और स्टूडेंट लॉगिन, और नीचे है दोस्तों provide information to get only original degree. तो दोस्तों, अगर हमको ओरिजिनल डिग्री मंगानी है तो हमको नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, यानी कि provide information to get original degree. यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ कुछ इस तरह का इंटरफेस ये दिखाई देगा, जहाँ को अपनी डिटेल्स भरनी है। दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों get degree without fees till 2021, यानी कि यहाँ, यहाँ पर लिखा हुआ इसका मतलब है यानी कि आप 2021 तक की जो डिग्री है उनको फ्री मंगा सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर दूसरा ऑप्शन है रोल नंबर का। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको इसमें रोल नंबर डालना होगा। तो दोस्तों चलिए मैं आपको फिलअप करके बताता हूँ कि आपको किस तरह से इसमें रोल नंबर वगैरह डालने हैं और किस तरह से आप इसको अप्लाई करेंगे। तो मैंने यहाँ पर दोस्तों अपना रोल नंबर डाल के आपको दिखाता हूँ। उसके बाद में दूसरा जो ऑप्शन है दोस्तों यहाँ पर आएगा आपका एनरोलमेंट नंबर, यानी कि नामांकन जो नंबर होता है उसका। तो दोस्तों दूसरा है यहाँ पर नेम इन इंग्लिश। यहाँ पर दोस्तों आपको इंग्लिश में अपना नाम लिखना है।
इंग्लिश में नाम लिखने के बाद दोस्तों नीचे लिखा हुआ है स्टूडेंट नेम इन हिंदी, यहाँ पर आपको अपना नाम हिंदी में लिखना होगा। हिंदी में लिखने के बाद दोस्तों नीचे ऑप्शन आ रहा है फादर्स नेम इन इंग्लिश, यहाँ पर आपको अपने पिताजी का नाम इंग्लिश में लिखना होगा। इंग्लिश में लिखने के बाद नीचे आ रहा है फादर्स नेम इन हिंदी, यहाँ पर आपको अपने पिताजी का नाम हिंदी में लिखना होगा। नीचे आ रहा है फिर ऑप्शन है मदर्स नेम इन इंग्लिश, यहाँ पर अपन आपको माताजी का नाम इंग्लिश में लिखना है। नीचे आ रहा है मदर नेम इन हिंदी, यहाँ पर आपको अपनी माताजी का नाम हिंदी में लिखना है। यहाँ पर आ रहा है वर्ष, तो दोस्तों यहाँ पर आपको ईयर डालना है जब भी जब आपने पढ़ाई कंप्लीट की है वो वाला। तो यहाँ पर आपको कक्षा क्लास यानी कि डालना है कि आपने किस चीज़ की पढ़ाई की है, B A, M A, B Ed, B S C वगैरह। तो आपको यहाँ पर अपना ईमेल आईडी डालना है। तो उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा। उसके बाद में नीचे आ रहा है वर्तमान डाक का पता, आपको यहाँ पर एड्रेस डालना है दोस्तों। उसके बाद में आपको यहाँ पर डिवीज़न डालनी है दोस्तों। डिवीज़न के बाद में दोस्तों आपको कॉलेज का नाम डालना होगा जहाँ से आपने पढ़ाई की है दोस्तों। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे ऑप्शन है व्यक्तिगत यानी कि संस्थागत व्यक्तिगत, यानी कि आप रेगुलर पढ़ाई की आपने या प्राइवेट, तो आपको जो भी ऑप्शन मतलब जो भी आपका वो हो आप उसमें क्लिक करेंगे, रेगुलर स्टूडेंट हो आप या प्राइवेट। तो उसके बाद में दोस्तों नीचे लिखा हुआ है विषय, तो आपको यहाँ पर विषय डालना है जिस विषय से आपने पढ़ाई की है। विषय के बाद में दोस्तों नीचे दिखा हुआ है यहाँ पर कोड दर्ज करें, यानी कि नीचे जो कैप्चा कोड दिया गया है आपको इसको भरना होगा। इसको भरने के बाद में दोस्तों नीचे लिखा हुआ है यानी कि संलग्न करें, यानी कि आपको यहाँ पर अटैचमेंट ऑफ मार्कशीट यानी कि फाइनल ईयर की जो मार्कशीट है उसको आपको यहाँ पर उस फाइल को यहाँ पर डालना है, यानी कि आपको उसका फ़ोटो खींच के यहाँ पर 500 के बी तक का और आपको अपनी मार्कशीट जो फाइनल ईयर की है उसको अपलोड करना होगा। तो मैंने यहाँ अपनी जो फाइनल ईयर की मार्कशीट है मैं उसको अपलोड करता हूँ। अब दोस्तों 500 के बी तक की यहाँ पर फाइल डालनी होगी, इसको आप पहले ही रिसाइज करके रख लेना।
ये फाइल दोस्तों इसमें अपलोड हो चुकी है। आपको दूसरे ऑप्शन में दोस्तों आपको आधार कार्ड डालना है। ये आधार कार्ड दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि ये 300 के बी तक होना है। तो दोस्तों आधार कार्ड और आपको जो मार्कशीट है उसको आपको पहले ही रिसाइज कर लेना, क्योंकि आपको फिर बाद में कोई दिक्कत ना आए, आसानी से आप अपलोड कर पाओ। तो दोस्तों दोनों चीज़ यहाँ पर अपलोड हो चुकी हैं, तो आपको उसके बाद में सबमिट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा एक, मतलब कि do you want to submit this, आपको मतलब do you want to submit this, क्योंकि मतलब आपको सबमिट करना है तो आपको ठीक है यानी कि ओके पर क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है कृपया एक या ज़्यादा फाइल चुनें, यानी कि जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे तो दोस्तों आपको कुछ इस तरह का यहाँ पर योर रिक्वेस्ट आईडी नंबर मिलेगा। आपको दोस्तों इसको नोट करके रख लेना है, क्योंकि इसी से हम अपनी मार्कशीट यानी कि डिग्री को ट्रैक कर पाएंगे कि हमारी जो डिग्री है वो मतलब अप्रूव्ड हुआ है उसका एप्लीकेशन या नहीं, और इसी से हम ट्रैक कर पाएंगे कि हमारी जो डिग्री है वो कहाँ तक पहुँची है। तो दोस्तों आप भी आसानी से इसी तरह से हम्म, आप भी अप्लाई कर सकते हैं फ़ोन से बिल्कुल फ्री में दोस्तों। तो ये था सी सी एस डिग्री यानी कि चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ की डिग्री मंगाने का आसान तरीका दोस्तों। तो आप भी आसानी से इसकी डिग्री मंगा सकते हैं, आपने किसी भी कॉलेज से पढ़ाई की हो तो।